तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं अगर आपने कैनन का कोई भी प्रिंटर परचेस किया है जिसमें वाईफाई डायरेक्ट लेन वाला ऑप्शन देखने मिलता है, आप चाहते हैं कि जो आपका मोबाइल है कोई भी एंड्रॉइड मोबाइल है और उस एंड्रॉइड मोबाइल को canon printer से कनेक्ट करना चाहते हैं, वाईफाई के थ्रू कोई भी प्रिंट निकालना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे इजी तरीके से निकाल सकते हैं। सबसे पहले तो प्रिंटर में जो वाईफाई वाला ऑप्शन मिलता है, डायरेक्ट लेन वाला ऑप्शन देखने मिलता है, उसको इनेबल करना पड़ता है और इनेबल करने के बाद जो प्रिंटर का वाईफाई होता है उस वाईफाई को अपने मोबाइल में डालना पड़ता है। ये कनेक्टिविटी करने के बाद ही आप अपने मोबाइल से कैनन के प्रिंटर में प्रिंट निकाल सकते हैं। पूरा सेटअप बताने वाला हूं, काफी सिंपल सेटअप है। इस सेटअप को फॉलो करने के बाद जो भी आपका यहाँ पे डॉट है वो टोटल चीज क्लियर हो जाएगा और आप यहाँ पे इजी तरीके से मोबाइल से कोई भी प्रिंट निकालना है वो canon printer में निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास कैनन का प्रिंटर है। मॉडल के बारे में बात करें तो मॉडल है ई फोर डबल सेवन। आपके पास कैनन का कोई भी प्रिंटर है जिसमें वाईफाई का ऑप्शन देखने मिलता है तो सभी में ये जो स्टेप बताने वाला हूँ यही स्टेप आपको यहाँ पे फॉलो करना है। आप क्या करें कि सबसे पहले जो पावर प्लगइन किया हुआ है उस पावर प्लगइन में पावर बटन को ऑन कर लेना है और इसमें लेन को यहाँ पे डाल देना है। मैंने यहाँ पे पावर को ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद ऊपर में पावर बटन देखने मिलेगा, सबसे ऊपर में देख सकते हैं ये जो पावर बटन देखने मिल रहा है इसको आपको प्रेस करना है और प्रेस जैसे कीजिएगा तो ये आपका प्रिंटर यहाँ पे ऑन हो जाएगा। अभी आप यहाँ पे फिलहाल देख सकते हैं नेटवर्क वाला ऑप्शन देखने मिलेगा, काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं और आपको पावर बटन के नीचे में जो नेटवर्क वाला बटन मिल रहा है इसको अगर आप यहाँ पे प्रेस कीजिएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वाईफाई वाला ऑप्शन यहाँ पे ऑन नहीं होता है, डायरेक्ट लेन वाला ऑप्शन ऑन नहीं होता है। ये अगर प्रॉब्लम देखने मिल रहा है तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे प्रिंटर चेक कर लेना है कि प्रिंटर में अगर आप नीचे में जाइएगा तो नीचे में जाने के बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये कैनन का प्रिंटर है और ये अगर आपका बॉक्स ओपन किया हुआ है तो इसको आपको बंद कर देना है। तो कुछ छोटे छोटे टिप्स होते हैं, इसको अगर फॉलो नहीं करते तो आपको काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो ये देखिए ओपन किया हुआ है, इस प्रकार से ऊपर करें और ऊपर करने के बाद इसको प्रेस करना है, प्रेस करने के बाद इसको लॉक कर लेना है। ये देख सकते हैं लॉक हो चुका है और लॉक होने के बाद नीचे में आपको पेपर ट्रे वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पेपर ट्रे को आपको यहाँ पे नीचे से इस प्रकार से निकाल लेना है। ये सबसे पहला स्टेप आपको यहाँ पे फॉलो करना है। जब आप ये स्टेप यहाँ पे फॉलो कर देते हैं तो फॉलो करने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा तो आपका यहाँ पे लेन जो देखने को मिल रहा है ये आपको ऑन हो जाएगा। ऑन कैसे कर सकते हैं, आपको यहाँ पे प्रेस करना है, प्रेस करने पर ये ऑन हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं नेटवर्क और डायरेक्ट यहाँ पे ऑन हो चुका है। अगर आप फर्स्ट बार यहाँ पे यूज़ कीजिएगा तो ये ब्लू लाइट सिर्फ यहाँ पे जलता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पे नेटवर्क और डायरेक्ट को इनेबल करने के लिए सिंपली क्या करना है, जो स्टार्ट वाला ऑप्शन मिल रहा है स्टार्ट में आपको ब्लैक वाला ऑप्शन जो फर्स्ट वाला जो भी बटन मिलेगा इसको प्रेस करके रखना है और प्रेस करके जैसे यहाँ पे रखिएगा तो यहाँ पे नेटवर्क और डायरेक्ट वाला ऑप्शन भी यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। ये तीनों जो लाइन देखने मिल रहा है इसको आपको यहाँ पे ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद अब आपको अपने मोबाइल को ओपन कर लेना है, कोई भी एंड्रॉइड मोबाइल आपके पास है और उसमें आपको वाईफाई को ऑन कर लेना है। आप सेटिंग में जाए और सेटिंग में जाने के बाद वाईफाई वाले ऑप्शन में जाए, वाईफाई वाले ऑप्शन में जाने के बाद जो प्रिंटर का वाईफाई वाला ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं ई फोर सेवन यहाँ पे दिख रहा है, उसके पासवर्ड को आपको यहाँ पे डाल लेना है।
चलिए यहाँ पे बात करते हैं कि पासवर्ड आप कैसे यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो जो भी प्रिंटर आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो उस प्रिंटर के पीछे में आपको चले जाना है। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पे पीछे में जाइएगा तो पीछे में जाने के बाद दोस्तों आपको देख लेना है सीरियल नंबर कहाँ पे लिखा हुआ है। ये आप देख सकते हैं जो सीरियल नंबर लिखा हुआ है A G R U zero seven eight double five आपका अलग हो सकता है, यही सीरियल नंबर आपका पासवर्ड होता है। तो उस पासवर्ड को आपको अपने मोबाइल में डाल लेना है। मैंने यहाँ पे पासवर्ड को डाल लिया है और पासवर्ड को डालने के बाद सबसे पहले तो अगर आपको यहाँ पे पासवर्ड चेक करना है तो आप यहाँ पे पासवर्ड भी चेक कर सकते हैं प्रेस करके। बाकी आपको यहाँ पे कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। Then ऊपर में आपको ओके वाला ऑप्शन मिलेगा, ओके पे क्लिक कर देना। ओके पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कनेक्टेड बताया जाएगा। तो वाईफाई से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, जो आपका प्रिंटर है उसका वाईफाई से यहाँ पे डायरेक्ट कनेक्ट हो गया है। जब आपका यहाँ पे वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है उसके बाद अगर आप यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट कीजिएगा तो आपका यहाँ पे प्रिंट नहीं होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप नीचे में जाइएगा तो आपको प्रिंट वाला ऑप्शन देखने मिलेगा। इस प्रिंट पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे प्रिंट नहीं होगा। यहाँ पे प्रिंट वाला तो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, पर जैसे आप यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक कीजिएगा तो प्रिंट पे क्लिक करने के बाद सिलेक्ट ए प्रिंट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो आप क्या करें, प्ले स्टोर में जाए, वहाँ पे आपको canon printer इंजेक्ट वाला जो एप्लीकेशन है देखने मिलेगा, इंस्टॉल कर लेना है। Then open कर लेना। ओपन करने के बाद सर्च वाला ऑप्शन मिलेगा, सर्च पे आपको क्लिक कर देना है और सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वेट करना है। आपका यहाँ पे सर्च होना चालू हो जाएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पे सर्च होना चालू हो चुका है। Then उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन देखने मिलेंगे, सेटअप गाइड वाला ऑप्शन मिलेगा तो आपको क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है। क्लोज पे क्लिक करें, then आपको यहाँ पे सिलेक्ट इमेज वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। गैलरी के जितने भी इमेज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, इसको आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ये यहाँ पे आ चुका है। मैं आपको यहाँ पे प्रिंट करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए गैलरी को ओपन कर लेता हूँ और एक डॉक्यूमेंट को मैंने यहाँ पे निकाल के रख लिया है। तो प्रिंटर के लिए अगर मोर वाला ऑप्शन में जाइए तो ये ऑप्शन नहीं देखने मिलेगा। इसके लिए आपको शेयर वाले ऑप्शन में जाना है। शेयर वाले ऑप्शन में जाने के बाद आप सबसे लास्ट में जाइएगा तो canon printer ये देखने मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन देखने मिलेगा, प्रिंटर का नाम देखने मिलेगा, इसको यस पे क्लिक कर देना है। साइज देखने मिलेगा, फिर से आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। Then नीचे में आपको प्रिंटर सेटिंग देखने को मिलेगा, प्रिंटर सेटिंग चेंज करना है तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ये आपको इस प्रकार का मिलेगा और आपको यहाँ पे प्रिंट वाला ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट पे आपको क्लिक कर देना है। प्रिंट पे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने में कुछ देर के बाद आप यहाँ पे देखिएगा canon printer में जो भी डॉक्यूमेंट को आपने यहाँ पे प्रिंट में डाला था वो प्रिंट यहाँ पे निकलना चालू हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पे प्रिंट की क्वालिटी भी चेक कराने वाला हूँ। और जब फर्स्ट बार दोस्तों आप यहाँ पे प्रिंट निकालिएगा तो थोड़ा स्लो निकलता है और नेक्स्ट बार जैसे आप प्रिंट निकालिएगा तो स्पीड आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंट निकल चुका है और प्रिंट निकलने के बाद मैं आपको यहाँ पे क्वालिटी दिखा देता हूँ। प्रिंट की क्वालिटी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा यहाँ पे प्रिंट आ रहा है। बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं।